रुकरते एंगली खबर का चोमू के पूर्विधायक रामलाल शर्मा ने अधिकारियों की थपथपाई पीठ आपको बता दे कि अच्छे कारे की पूर्विधायक रामलाल शर्मा ने तारीफ की है जैपुर डेरी के एमडी मनीज फौसदार और पंकजोजा के कारे की सरहना की पंकजोजा लगातार मिलावट खोरों के खिलाब सक्त कारवाई करते दिखाई देते हैं दूद में मिलावट को लेकर गंभीर है जैपुर डेरी के एमडी मनीज फौसदार दोनों ही अधिकारी अपने कर्तवे के प्रती सजग है रामलाल शर्मा ने ये बात दूगा जैपुर जिले की कई तहसील में रह चुके हैं अधिकारी मनीज फौसदार जैपुर डेरी के एमडी है मनीज फौसदार जिनके कारियों की सरहाना की चोमु के पूर विधायक रामलाल शर्मा ने और साथ ही पंकर जोजा राजिस्थान के इकलोते आरेस अफसर है जिन्होंने लगातार सक्रियता के साथ अपनी फील्ड में भूमिका निभाते दिखाई देते हैं रायस्थान में मिलावट खोरों की नाक में दम कर रखा है तो दोनों के कारियों की सरहाना करते हुए पूर्व विधायक रामलाल शर्मा दूद में मिलावट को लेकर गंभीर जैपुर डेरी के एमडी मनीश फौसदार ये बात भी उन्होंने कही पिलाल दोनों ही अधिकारियों को शाबाशी दी दोनों के कारियों की उन्होंने सरहाना की तो रायस्तान की सीनियर आरे सफसर है पंकर जोजा और इस समय महत्मुन जिम्मेदारी खादे विभाग में निभाते हुए और तमाम मिलावट खोरों पर कारवाई करते हुए दिखाई देते हैं सोशल मीडिया पर भी अक्टिव रहते हैं धन्यवाद आधर्नियम मुख्यमंत्री जी भजललाल शर्मा बीजेपी पूर विदायक रामलाल शर्मा की एक्सपोस्ट रायस्तान फिशासिन सेवा के दो ऐसे अनुभवी अधिकारियों को मिलावट खोरों के खलाफ सक्त रणे के जिम्मेदारी जेपोटेरी के एंडी मनीश और अरेस अधिकारी पंका जूजा के लिए उन्होंने ये एक्सपोस्ट बिधि और धन्यवाद दिया मुख्यमंत्री भजललाल शर्मा को कि एक्सपोस्ट पर दोनों अधिकारियों की तारीब वियुनोंने की और अधि और इस पे और अधिक चर्चा के लिए अमार साथ जुड़ गए है पूर विदायक रामलाल शर्मा सर बहुत-बहुत स्वागत है रामलाल जी आपका सच भी धड़क में जी सोरो जी धन्यवाद रामलाल जी बेहत अच्छी बात है कि अच्छे कामों की सराना समय पर की जाये तो औरों को भी प्रोचसान मिलता है और वो करके आपने दिखाया है और साथी मुख्यमंत्री को भी इसका धरनेवाद दिया है क्या कहना चाहेंगे आपकी पृतिकरिया सर देखिए प्रदेश के यह तोस्वी मुख्यमंत्री बजहन लाल्पी का वीजन है यह मेरे पहली मुलाकात उन्से हुई थी तभी उन्होंने एक कमिट्मेंट दर साहता इस बात का कि मिलावट कोरों के लाप सक्कारवई सरकार करेगी जी और मेरे सामने उन्होंने उस सदिक कराई थी कि अमुक चेतर से इसना दूद कलक्शन हो रहा है जब मनीज सोजदार को जेपूल डेरी का एंडी लगाया गया उसके बाद धिरे धिरे दिए दूद के अंदर गिरावट आई और वो जहां दूद एक लाग साट जार लिटर दूद के आवक थी उस चेतर से वहा पास को खाइब करता है कि तो लाओट हो रहे हैं उनके मनसुबे इसने फलीगूत हो रहे हैं जिनकों पर अंगूत लगाना बहेत जरूरी है बिल्कुर मेरी सोच है एक वेक्षी किसी दूसरी वेक्षी के एक ठपड मारता है उससे कोई बड़ा नुक्सा नहीं हो था लेकि सब्सक्राइब करें बिल्कुल रामला जी बहुत सही बात कर रहे हैं और भी अधिक सक्ती की आवशकता है वैसे बेहत बहतरीन काम सरकार भी कर रही है पर शासन भी कर रहा है जिसकी तारीव आपने खुद नहीं करी चाये वो मनीश फौसदार हो एमडी जैपूर डेरी के या फिर पंकज हो जाहूं दोनों ही बहतरीन काम कर रहे है क्योंकि विशे जो है वो बेहत गंबीर है स्वास्थे जड़ा हुआ है और जनता भी यह चाहती है जनता यह उमीद भी करती है सरकार से कि इस तरह के जो प्रशासनिक अधिकारी है उनके हातों में कमान सौपी जाए जो बहतर काम करके दिखाए बहुत बहुत धन्यवाद सर अपने विचार को अमरसा साजा करने के लिए रामलाल शर्माजी